एक बार एक यूनिवर्सिटी ने चाइल्ड साइकोलॉजी जानने के लिए एक रिसर्च की। उस रिसर्च स्टडी के दौरान दस बच्चों को एक एक्टिविटी करने को दिया गया। उस दस बच्चों में से पाँच बच्चों ने उस एक्टिविटी को बहुत इजीली सॉल्व कर लिया, लेकिन जो बाकी पाँच बच्चे थे वो बच्चे उस एक्टिविटी को सॉल्व नहीं कर पाए। जिन बच्चों ने सॉल्व कर लिया था उन्हें बहुत अच्छे से अप्रिशिएट किया गया कि well done, you are very intelligent. दूसरी तरफ जिन बच्चों ने इसको सॉल्व नहीं किया था उन्हें भी डीमोटिवेट नहीं किया गया, उन्हें भी प्यार भरे शब्दों के साथ बोला गया कि वेरी गुड, वेल डन, आपने बहुत अच्छा किया, क्या हुआ जो आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाए, बट आपने बहुत हार्ड वर्क किया, we appreciate your hard work. कुछ दिनों के बाद उन्हीं बच्चों को एक दोबारा से स्टडी करने को दिया गया। अब की बार उनको दो एक्टिविटी दी गई, जिसमें से एक एक्टिविटी बहुत इजी थी और दूसरी एक्टिविटी थोड़ी डिफ़िकल्ट थी। जो पांच बच्चे पहले एक्टिविटी को सॉल्व कर गए थे वो बच्चों ने जो इजी वाली एक्टिविटी थी उसको चूज़ किया, क्योंकि उनके सबकॉन्शियस माइंड में ये बैठ चुका था कि वो बच्चे बहुत इंटेलिजेंट हैं। अपने इस इमेज को बनाए रखने के लिए और अपनी इंटेलिजेंसी को प्रूव करने के लिए उन्हें इस बार भी अपनी जो ये एक्टिविटी दी गई थी उसे सॉल्व करना बहुत ज़रूरी था। वो कोई रिस्क नहीं लेना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने इजी टास्क को चूज़ किया और सॉल्व कर लिया। दूसरी तरफ जो बच्चे पहले वाली एक्टिविटी को सॉल्व नहीं कर पाए थे, इस बार उन्होंने हार्ड वाली एक्टिविटी को, जो डिफ़िकल्ट वाली एक्टिविटी थी, उसको चूज़ किया, क्योंकि उन्हें पहले ये कहा गया था कि वेरी गुड, वेल डन, तुम अगली बार बहुत अच्छा कर सकते हो, क्या हुआ जो अब नहीं कर पाए, लेकिन तुमने अपना हार्ड वर्क बहुत अच्छा किया और तुम नेक्स्ट टाइम इससे भी अच्छा करोगे। ये वाली बात उन बच्चों के दिमाग में बैठ गई थी और इस बार वो बच्चे अपने हार्ड वर्क से उसी कॉन्फिडेंस के साथ वो जो डिफ़िकल्ट वाली एक्टिविटी थी उसे भी क्लियर कर जाते हैं। My dear friends, as a parents या एज ए टीचर हमें अपने बच्चों को अप्रिशिएट करना है, उनका हौसला बढ़ाना है, लेकिन उनके टैलेंट को नहीं, क्योंकि टैलेंट गॉड गिफ्टेड हो सकता है, टैलेंट बाय बर्थ हो सकता है, टैलेंट हमें जेनेटिकली मिल सकता है, लेकिन जो बच्चों का हार्ड वर्क है, बच्चों ने अपने कॉन्फिडेंस से, अपने लेवल से जो हार्ड वर्क किया है, अगर आप उसे अप्रिशिएट करेंगे तो चाहे बच्चों में टैलेंट नहीं भी होगा या टैलेंट में कुछ कमी भी होगी, तो भी बच्चे अपने हार्ड वर्क से कहीं पर भी फेल्योर नहीं होंगे और लाइफ में हर कदम पर सक्सेस पाते चले जाएंगे।